HTTPS not evaluated, how to fix it on Blogger website. अगर आपके blogger वेबसाइट है, गूगल Search Console के ऊपर आपके HTTPS का एरर आ रहा है तो आप कुछ भी कर लो, कोई भी तजुर्बा लगा लो, आपके site का एक भी पोस्ट इंडेक्स नहीं होगा। अगर मैं अपने ये full to A P K dot site जो है इसका पेज दिखाऊं, आप लोग पेज के ऊपर जाओगे तो यहाँ पे देखिए not indexed आठ पेज है और इंडेक्स्ड एक पेज है। अगर इंडेक्स्ड पेज के बारे में आपको दिखाऊं तो आप देखो यहाँ पर HTTP के साथ इंडेक्स्ड है हमारा site का होम पेज। अब यहाँ पे जो एरर आ रहा है वो बेसिकली आ रहा है HTTPS not evaluated करके। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे देखिए HTTPS के साथ हमारा होम पेज जो है वो इंडेक्स्ड नहीं हो रहा है इस एरर की वजह से। इसको हम कैसे फिक्स करेंगे वही चीज इस छोटे से वीडियो के अंदर आपको दिखने के लिए मिलेंगे, तो ध्यान से इस वीडियो को देख लेना। और सबसे पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूं, जब तक आपके होम पेज के ऊपर ऐसा एरर आ रहा है तो आपके गूगल सर्च के ऊपर भी आपके site नहीं दिखा रहा है। जैसे कि मैंने यहाँ पे डोमेन डाला, इसी वजह से यहाँ पे दिखा रहा है, लेकिन ये वो दिखा रहा है जो HTTP के साथ है। अब सिंपल यहाँ पे अगर मैं इस नाम को डालता हूँ तो यहाँ पे मेरा site बिल्कुल नहीं दिखा रहा है। इसको फिक्स करने के लिए आपको जो करना होगा, सिंपली आपके blogger वेबसाइट के ऊपर आपको जाना है। यहाँ पे आने के बाद आप क्या करोगे, सेटिंग्स के ऊपर चले जाना एंड यहाँ पे नीचे आ जाना। नीचे जैसे आ जाओगे आप सिंपली यहाँ पे पता है ऐसे कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आप ये सारे सेटिंग्स को एनेबल कर लेते हैं। लेकिन गाइस सबसे पहला जो चीज है आपको इनको बंद करना है। इसको बंद जैसे ही गाइस आप लोग कर देते हैं ना, उसके बाद आप फिर से ऑन कीजिए एंड नीचे वाला को एक बार बंद कर दीजिए, उसके बाद ऊपर वाला को फिर से बंद कर दीजिए। अब यहाँ पे कुछ टाइम रहने दीजिए। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे रहने देंगे ना, व्यू ब्लॉग के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके site ओपन होंगे। देखिए यहाँ पर HTTPS के साथ ओपन हो रहा है, तो आप जब तक ये HTTPS के साथ ओपन हो रहा है तब तक आपको यहाँ पे इसको ऐसे बंद रहने देना है। जब देखना कि HTTP के साथ ओपन हो रहा है तब इसको ऑन करना है। और ये बहुत टाइम ले सकते हैं, आधा घंटा भी ले सकते हैं, पंद्रह मिनट भी ले सकते हैं, आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे टाइम देना होगा। अब आधा घंटा बाद आना, उसके बाद आके क्या करोगे, ये HTTPS एबिलिटी जो है बस इसको एनेबल कर देना। और अगर आपके केस में ये एनेबल पहले नहीं था, उसके बावजूद आपके HTTPS का एरर आ रहा था, तो इन दोनों को आप लोग ऑन कर देना। गूगल ऑफिशियल फॉर्म के ऊपर मैंने देखा था कि गूगल का टीम मेंबर कुछ ऐसा बता रहा है कि ये कुछ कुछ टाइम पे कोई भी एरर होता ही नहीं है, ये एक बग हो जाते हैं blogger के साथ, उसी वजह से Search Console के ऊपर ये एरर दिखने के लिए मिल जाते हैं। अब अगर बग हो गए हैं तो उसको फिक्स करने का कोई एक्स्ट्रा तरीका नहीं है, आपको रीसेट करना पड़ेगा। और रीसेट करने के लिए यही एक तरीका है कि आप इसको ऑफ कर दो एंड ऑफ करके दोबारा यहाँ पे आप इसको इनेबल कर दो। तो चलिए हम HTTPS एबिलिटी को बस ऑन कर देते हैं। जैसे गाइस यहाँ पे हम इसको ऑन करेंगे ना, अवेलेबल दिख जाएंगे। अब सिंपली HTTPS error के ऊपर आ जाना एंड यहाँ पे आके वैलिडेट Fix के ऊपर क्लिक कर देना। जैसे गाइस आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, आपको यहाँ पे वैलिडेशन स्टार्ट हो जाते हैं। आपके पास एक ईमेल भी आ जाएंगे कि आपने वैलिडेशन किए हैं और ये बहुत ही जल्द Fix किया जाएगा। अब ये करने के बाद आपको कुछ दिन का वेट करना है, तीन दिन का लगभग वेट करना है। उसके बाद क्या करना, ये जो लिंक है इसको कॉपी कर लेना है एंड यहाँ पे डाल के ना उसको एंटर दबाना है। जैसे कि इस एंटर दबाओगे आप यहाँ पे टेस्ट लाइव यूआरएल एक बार कर लेना, ये आपके लिए अच्छा होगा। उसके बाद यहाँ पे देखना आपके क्या प्रॉब्लम आ रहा है। अगर ऐसा दिखा रहा है कि URL is not available on Google, तो आपको ढूंढना है यहाँ पे क्या प्रॉब्लम है। Page fetch failed server connection error, यानी पेज के साथ ये कनेक्ट ही नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए आपको इस पेज को चेक करना है कि ये लिंक काम कर रहा है या फिर नहीं, यानी आपके site काम कर रहे हैं या फिर नहीं। यहाँ काम तो कर रहे हैं। तो दोबारा आप यहाँ पे आना एंड यहाँ पे एक बार फिर से टेस्ट लाइव यूआरएल के ऊपर क्लिक कर देना। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग जाते हैं, तो इसी वजह से आपको ये प्रॉब्लम दिखने को मिल सकते हैं। तो थोड़ी देर बाद हम दोबारा इसको कोशिश करेंगे एंड दोबारा इसको कोशिश करने के बाद देखेंगे यहाँ पे फिर से ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, उसके बाद आपको सर्च करके देखना है। ये प्रॉब्लम जो है वो बहुत ही जल्द Fix हो जाएंगे। उसके बावजूद अगर नहीं होते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताना, मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा किसी और वीडियो के अंदर। और PC Grabber एक ऐसा चैनल है ना जहां पर हम आपके सारे के सारे एरर के बारे में, जो भी आप वेबसाइट बनाने के टाइम पे एरर आपके सामने आते हैं उन सारे चीजों के बारे में आपको समझाने की, दिखाने की कोशिश करते हैं। तो मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करना, ताकि इन फ्यूचर ऐसी कंटेंट मैं आपके साथ शेयर कर पाऊँ। क्योंकि मैं यहाँ पर ना अपने आठ नौ साल में यूट्यूब और ब्लॉगिंग से जितना भी सीखा है इसका प्लेलिस्ट आपके लिए एक तोहफा बना कर दिए हैं। जितना भी मैंने सीखा एज it is आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूँ। PC Grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like OTP, mail address, bank details, phone number कुछ नहीं पूछते हैं। तो ऐसे चीज कभी भी हमारे वीडियो के कमेंट पे, हमारे site पे मत डाला कीजिए।